हेलो दोस्तों, Negi's Cooking Connection में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मोमोज़ तो बहुत तरीके के खाए होंगे और मोमोज़ सभी की फेवरेट भी होती है, चाहे वो वेज हो या नॉन वेज। ऐसे ही आज मैं आपके साथ hot spicy garlic sauce momos की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। चलिए फिर आज की रेसिपी बनाते हैं। मोमोज़ तैयार करने के लिए सबसे पहले इसका डो बनाएंगे। इसके लिए एक बड़े बोल में वन एंड the half कटोरी मैदा लेंगे। वजन में ये मैदा 300 ग्राम है। अब इसमें आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे और नमक को मैदे में मिक्स करेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच रिफाइंड तेल डालेंगे और तेल डालने के बाद तेल को भी इस मैदे में अच्छे से मिक्स कर लेना है और ऑयल को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी ऐड करके इसका एक टाइट डो तैयार कर लेंगे। इसका आटा ज़्यादा भी सॉफ्ट नहीं लगाना है, इसलिए पानी को इसमें थोड़ा-थोड़ा ऐड करें और आटे को अच्छे से मल लें। अब आटा अच्छे से मल लिया है, इसका टाइट डो बन गया है। अब इसके बाहर से हल्का सा ऑयल लगाएंगे और इसे ढक के कम से कम 15 मिनट के लिए रख देंगे ताकि आटा सॉफ्ट और मुलायम हो जाए। अब मोमोज की स्टफिंग बनाएंगे। मोमोज की स्टफिंग बनाने के लिए यहाँ पे मैंने आधा पत्ता गोभी लिया है, जिसे मोटा-मोटा ग्रेट कर लिया था। 100 ग्राम फूल गोभी लिया है, इसे भी मोटा-मोटा ग्रेट कर लिया है। एक शिमला मिर्च लिया है, जिसे बारीक कट कर लिया है। अब इन सब्जियों को इकट्ठा मिक्स करेंगे और सब्जियों को मिक्स करने के बाद एक बोल के ऊपर इस तरह की बड़ी छन्नी रखेंगे और इस छन्नी के ऊपर इस तरह से बड़ा सा कपड़ा रख दें और अब इन मिक्स करी हुई सब्जियों को इस कपड़े के ऊपर रख लेंगे और अब इस कपड़े को चारों तरफ से पकड़ेंगे और इसकी एक पोटली बनाएंगे और पोटली बनाने के बाद इसे अच्छे से टाइट निचोड़ेंगे ताकि सब्जियों के अंदर जो पानी है वो निकल जाए। ऐसा करने से जब मोमोज में स्टफिंग भरते हैं तो मोमोज चिपचिपा नहीं होता। सब्जियों का पानी जरा सा सौते करके भी इसे ड्राई कर सकते हैं, पर सब्जियों को भूनने से सब्जियों का क्रंच चला जाता है और मोमोज का टेस्ट भी थोड़ा कम हो जाता है। इन सब्जियों का निकला हुआ पानी से सूप भी बना सकते हैं या सब्जी पकाते समय इसे डाल सकते हैं। अब इस सब्जी को एक बोल में डालेंगे। ग्रेट की हुई सब्जी अब ड्राई हो चुकी है। फिर से इसे एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ हरा धनिया ऐड करेंगे, 3 से 4 बारीक कटी हुई हरी मिर्च, आधा छोटा चम्मच अदरक का पेस्ट, एक चौथाई छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और आधा छोटा चम्मच नमक ऐड करेंगे और इन सबको सब्जियों में अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब इसमें एक मीडियम साइज़ का मोटा ग्रेट किया हुआ गाजर भी ऐड कर लेंगे। चाहे तो इसे बारीक बारीक कट करके भी ऐड कर सकते हैं और इसे भी सब्जियों में मिला लेंगे। गाजर को पहले भी ऐड कर सकते थे, पर इसे मोटा ग्रेट किया है इसलिए बाद में ऐड किया। अब सरफेस पे थोड़ा सूखा मैदा डस्ट करेंगे और मोमोज का जो आटा लगा के रखा था उसे 3 से 4 मिनट तक गूँथ लेंगे ताकि ये और भी नरम हो जाए। इस आटे को अच्छे से गूँथने के बाद अब इसका रोल बनाएंगे और इसे 4 से 5 हिस्से में डिवाइड करेंगे। सारे हिस्से को अलग करेंगे और एक हिस्सा लेंगे और फिर से इसे अच्छे से मल लेंगे।
गूँथने के बाद अब इसका भी एक पतला रोल बनाएँगे। ये देखिए इस तरह से। और इसके भी पूरी से भी छोटे छोटे पेड़े कट कर लेंगे। पेड़े कट करने के बाद इसके ऊपर थोड़ा सा सूखा मैदा स्प्रिंकल करेंगे और एक एक करके इसे हाथों से गोल कर लेना है। हाथों की हथेलियों से इसे अच्छे से गोल कर लेना है। इस तरह इनके सारे गोले बना लेने हैं। गोले बनाने के बाद अब इन्हें पूरी की तरह बेल लेंगे। इन्हें पतला पतला बेलना है और बेलने के बाद इनका साइज़ पूरी के जितना होना चाहिए। ये देखिए इस तरह से ये कितना पतला बेला हुआ है। इस तरह से एक बार बनाए हुए सारे गोलों के पूरियाँ बेल लेनी है। अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करके ऑल प्रेस करना ना भूलें, ताकि मेरी बनाई हुई नई नई रेसिपी की अपडेट्स आपको मिलती रहे। इसी तरह से सारी पूरियाँ तैयार कर लेनी है। इस तरह से इन्हें बेल लेना है। अब एक बेली हुई पूरी लेंगे और इसमें एक छोटा चम्मच मोमोज की स्टफिंग भरेंगे। इसे बिल्कुल ज़्यादा भी नहीं भरना है, ना ही कम। अब एक हाथ की उंगलियों से इस तरह से प्लेट देते जाना है और दूसरे साइड को अंगूठे से इस तरह से पकड़ के रखना है। प्लेट देते देते आगे बढ़ते जाना है और प्लेट्स को इसके अंदर की तरफ़ स्टिक करते जाना है। इस तरह इसके एंड तक प्लेट्स बनाते जाना है और लास्ट में प्लेट्स बनाने के बाद इसे इस तरह से गोल घुमा देंगे ताकि ये ऊपर से लॉक भी हो जाए और देखने में सुंदर दिखे। ये देखिए इस तरह से। इसी तरह सारे मोमोज़ तैयार कर लेने हैं। आप अपनी पसंद से मोमोज किसी भी शेप का तैयार कर सकते हैं, जैसा आपको पसंद है और जैसा आपको आता है। अब मोमोज़ को स्टीम करने के लिए इस तरह से जालीदार बर्तन लिया है, जिसके अंदर ऑयल ग्रीस कर दिया है, ताकि मोमोज स्टीम होने के बाद इस पर चिपके नहीं और आसानी से निकल जाए। अब सारे मोमोज को इसमें स्टीम करने के लिए रखेंगे। मोमोज को स्टीम करते समय इसमें चिपका के नहीं रखना है, जिससे ये स्टीम होने के बाद आपस में चिपके नहीं। मोमोज़ को स्टीम करने के लिए एक चौड़े पतीले में मैंने आधा पतीला पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। अब इस पानी में अच्छा सा उबाल आने लग गया है। अब मोमोज़ को ढक के मीडियम फ्लेम पे 10 से 12 मिनट के लिए स्टीम कर लेंगे। मोमोज़ अब अच्छे से स्टीम हो चुके हैं, इनका कलर भी चेंज हो गया, इसे निकाल के ठंडा कर लेंगे। अब मोमोज़ का garlic sauce तैयार करेंगे। इसके लिए एक चौड़े पैन को गर्म करेंगे, उसमें दो बड़े चम्मच तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाए, इसमें एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ या ग्रेट किया हुआ लहसुन डालेंगे और लहसुन को इस तेल में हल्का भून लेंगे ताकि इसका कच्चापन निकल जाए, इसे ब्राउन नहीं करना है। लहसुन हल्का भुन जाने के बाद अब इसमें दो छोटे चम्मच शेजवान सॉस ऐड करेंगे और इसे भी अच्छे से कर लेंगे मिक्स। अब इसमें एक छोटा चम्मच सोया सॉस ऐड करेंगे, एक छोटा चम्मच टमाटो केचप, आधा छोटा चम्मच विनेगर और एक छोटा चम्मच रेड चिली सॉस और फिर इनको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे।
अब इसमें एक छोटा चम्मच बारीक कटा हुआ हरे प्याज का हरा हिस्सा ऐड करेंगे और इसे भी सॉस में मिक्स कर लेंगे। सॉस बनाते समय गैस की फ्लेम लो होनी चाहिए। हरा प्याज डालने के बाद इसे ज़्यादा पकाना नहीं है, वरना हरे प्याज का क्रंच निकल जाएगा। अब इसमें एक छोटी कटोरी कॉर्नफ्लावर का घोल ऐड करेंगे, जिसे एक छोटी कटोरी में आधा चम्मच कॉर्नफ्लावर मिक्स करके बनाया था। सॉस थोड़ा ड्राई लग रहा है, इसमें आधा छोटा कप पानी डालेंगे ताकि सॉस थोड़ा पतला हो जाए और इस घोल को एक उबाल आने तक पका लेंगे। सॉस में एक उबाल आ गया है और ये गाढ़ा भी हो गया है। अब इसमें सारे बनाए हुए मोमोज़ ऐड करेंगे और सॉस में इस मोमोज़ को अच्छे से मिक्स करेंगे। इन मोमोज़ को मिक्स करने के बाद गैस की फ्लेम बंद कर देंगे और अब इनकी प्लेटिंग करेंगे। इन्हें गर्मा गर्मी सर्व करना है। इन्हें बनाने में थोड़ा समय लगता है, पर ये बहुत ही टेस्टी होते हैं और सर्दियों में खाने का तो इनका जवाब ही नहीं। इनकी गार्निश बारीक कटे हुए हरे प्याज के हरे हिस्से से करेंगे। मेरी आज की रेसिपी का पूरा वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मेरी बनाई हुई रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो इसे लाइक, कमेंट, शेयर ज़रूर करें और आप भी इसे घर में बनाएँ।